अंकर बारिश ने अब साओधी अरब में कहर बरपाना शुरू कर दिया है। साओधी अरब में तबाही वाली बारिश हो रही है। दरसल पिछले कुछ दिनों से यहां भारी बारिश हो रही है जिसके वज़ा से बार जैसे हालात बने हुए है। इतने नहीं एक और दो मई को सौधी के बड़े शहरों में बारिश देखने को मिली जिसके बाद कई कामकास प्रभावित हुए हैं सोशल मीडिया पर वैरल हुए एक वीडियो में देखा जाता है कि दहरान में भारी बारिश के वज़े से किंग फहद यूनिवर्सिटी की एक मस्जित के चट गिर गई साओधी के मौसम विभाग के मुताबिक तेज हवाओं के साथ बारिश कुछ दिनों तक रहेगी साओधी अरब ही नहीं बलकि इस महीने के शुरुआस से खाड़ी देशों में आई तूफानों की वज़े से कई देश प्रभावित हुए है ओमान में 20 और UAE में 4 लोगों की मौत हो गई है दुबई और शाजा में एक महीने में दूसरी बार तेश बारिश देखने को मिली जिसे रोस मर्रा के जीवन प्रभावित हुआ है भारी बारिश के बाद साओधी सरकार ने ओफ्लाइन क्लासिस को बन करके ऑनलाइन कर दिया यहां तक की ऑफिस भी बन कर दिये गई और घर से काम यानि की जबलू एफ एच वर्क फॉर्म होम करने की हिदायत दी गई है इसके साथ साथ डिलीवरी सर्वेस बस और हवाई आतायाद भी बारिश से प्रभावित हुए है बारिश के बाद सामनी आई तस्वीरों में मजड़ों में पानी भरा हुआ है सड़कों पर आप देख सकतेगे कि सरीके से कार आधे पानी में डूबी हुई है आपको बता दे कि अन्य गल्फ देशों का ड्रेनेज सिस्टम भारी बारिश को जेलने के लिए नहीं बना गया है जिसकी वज़ा से मौसम में हो रही बदलाफ का सीधा असर देखने को मिल रहा है साथी और दुबई ही नहीं बलकि गल्फ के कई देशों को भारी बारिश का सामना करना पड़ा है कतर, बहरीन, कुवेट और उमान के भी कुछ इलाकों में बारिश से बाट जैसे हालात बने हुए हैं और अभी भी भारी बारिश के वज़े से वहां की लोग परिशान हैं तो फ़लाल इससे वीडियो में इतना ही, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले साथ ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बैल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर एक अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सके और चलते चलते एक सरूरी जानकारी, आपको न्यूस नेशन की यूट्यूब चैनल पर एक जॉइन बटन दिख रहा होगा इस बटन पर क्लिक करके आप चैनल की पेड मेंबर्शिप ले सकते हैं, बटन पर क्लिक करके आपको इसके बारे में जाधा जानकारी मिल जाएगी तो देश और दुन्या की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहे हमारी साथ, देखते रहें न्यूस नेशन साथी अरब में तबाही वाली बारिश हो रही है, दरसल पिछले कुछ दिनों से यहां भारी बारिश हो रही है